नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Infinitygyan यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको सिखाऊंगा किस तरह से आप अपने ब्लॉग को फुल्ली SEO ऑप्टिमाइज कर सकते हो यूजिंग SmartCrawl. तो सबसे पहले दोस्तों आपके मन में क्वेश्चन होगा कि SmartCrawl क्या है। तो SmartCrawl एक WordPress का बेस्ट न्यू SEO प्लगइन है। जैसे कि WordPress के अंदर ऑलरेडी काफ़ी सारे SEO प्लगइन अवेलेबल हैं, जिसमें सबसे पहले आता है योस्ट SEO, इसके बाद रैंक मैथ और इसके अलावा भी बहुत सारे प्लगइन हैं। लेकिन SmartCrawl है वो काफ़ी पॉपुलर है क्योंकि ये बिल्कुल नया है और इसके अंदर आपको बिल्कुल फ्री में इतने सारे एडवांस ऑप्शन मिलते हैं जिसकी मदद से आप अपने ब्लॉग को बिल्कुल फ्री में फुल्ली SEO ऑप्टिमाइज़ कर सकते हो। कम से कम टाइम में आप अपना ब्लॉग है गूगल के अंदर रैंक करवा पाओगे। यहाँ पर आपके सामने ये प्लगइन का होम पेज ओपन है, इसका नाम है SmartCrawl. तो आज के वीडियो के अंदर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के अंदर बताऊंगा कि किस तरह से आप SmartCrawl का यूज़ करके आपके ब्लॉग को फुल्ली SEO ऑप्टिमाइज़ कर सकते हो। तो सिंपल दूसरे टैब के अंदर मैंने मेरा ब्लॉग ओपन करके रखा है। अब देखिए, सबसे पहले तो आपको पता होगा कि कोई भी जो नया ब्लॉगर होता है यानी कि बिगिनर ब्लॉगर होता है, इसके पास बजट नहीं होता है। तो बजट नहीं होने की वजह से वो क्या करता है कि जो पॉपुलर कुछ प्लगइन है WordPress के अंदर, जैसे कि योस्ट SEO, इसका यूज़ करते हैं। योस्ट SEO वर्ल्ड का सबसे बेस्ट SEO प्लगइन है, लेकिन इसका फ्री वाला प्लान नहीं। अगर आपको WordPress योस्ट SEO है, इसकी मदद से आपके ब्लॉग को आपको ऑप्टिमाइज़ करना है तो आपको योस्ट SEO का प्रीमियम वर्जन परचेस करना पड़ेगा, तो ही आपको ये हेल्पफुल रहेगा। अगर आप इसका फ्री वाला प्लान यूज़ करते हैं तो इसके अंदर आपको काफ़ी सारे एरर आएंगे, काफ़ी सारी आपको टेक्निकल एरर आएगी, या तो कभी-कभी आपका साइट मैप सबमिट नहीं होगा। इस प्रकार की आपको छोटी-मोटी एरर आती रहेगी क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है। बीच में ऐसा हुआ था, मेरे पास काफ़ी सारे ईमेल आए थे कि भाई हमारा साइट मैप गूगल के अंदर ऑटोमेटिकली सबमिट नहीं हो रहा है, अगर सबमिट भी हो रहा है तो इसके अंदर जीरो इंडेक्स आ रहा है। तो ऐसे काफ़ी सारे जो प्रॉब्लम आते हैं क्योंकि योस्ट SEO का अगर आपको जो पूरी तरह से यूज़ करना है तो आपको इसका प्रीमियम वर्जन परचेस करना पड़ेगा। अगर आप बिगिनर ब्लॉगर हो तो आप इसका प्रीमियम वर्जन परचेस नहीं कर पाओगे। तो हमें क्या करना है, हमें इसका बेस्ट अल्टरनेटिव फाइंड करना है। तो मैंने आपके लिए इसका बेस्ट अल्टरनेटिव फाइंड किया है, इसका नाम है SmartCrawl. अभी ये प्लगइन नया है तो मेरे ख्याल से इसके अंदर आपको इतने सारे एडवांस ऑप्शन मिलते हैं कि जो अगर हम इसे योस्ट SEO का फ्री वर्जन इसे कंपेयर करेंगे तो इसे तो बहुत ही बेस्ट प्लगइन है। तो सिंपल देखिए, यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले तो दिखा देता हूँ कि मैं इस ब्लॉग के अंदर मैंने काफ़ी टाइम योस्ट SEO का जो फ्री वर्जन है इसका यूज़ किया। तो इसके अंदर ज़्यादातर गलती क्या हुई, देखिए मैं आपको सबसे पहले तो दिखा देता हूँ। ऐसा नहीं कि गूगल के अंदर जो मेरे पेज और पोस्ट इंडेक्स नहीं हुए, इंडेक्स हो, लेकिन इसके अंदर काफ़ी सारी मिस्टेक थी। जैसे कि यहाँ पर अगर हम जो हमारा ब्लॉग सर्च करते हैं Infinitygyan, तो ब्लॉग तो आता है, लेकिन आपको यहाँ पर दिखा देगा कि जो मैंने स्पेसिफिक मेटा दिया था वो नहीं आ रहा था। यहाँ पर योस्ट SEO ने क्या किया कि जो पिछला यानी कि रिसेंट मेरा पोस्ट था इसमें से सबसे पहला पैराग्राफ है वो यहाँ पर शो कर दिया। यहाँ पर आपको दिखा देगा इसके जगह यहाँ पर जो Infinitygyan ब्लॉग के बारे में आना जाए। इसके बाद देखिए यहाँ पर जो एक मेरा कीवर्ड भी जो रैंक हो रहा है डिजिटल ओशन हिंदी आप लिखोगे तो Infinitygyan का पोस्ट आपको यहाँ पर दिखा देगा दूसरे नंबर पर। तो इसके अंदर भी मैंने स्पेसिफिक मेटा दिया था कि डिजिटल ओशन के अंदर मैं आपको ये सब कुछ सिखाऊंगा, लेकिन यहाँ पर भी जो SEO है योस्ट SEO, इसने यहाँ पर जो पहला पैराग्राफ था इसमें से ये जो यहाँ पर शो कर दिया। तो ऐसे फ्री प्लगइन के अंदर ऐसे छोटे मोटे टेक्निकल एरर आते रहते हैं, तो इसलिए हमें क्या करना चाहिए, अगर हमारे पास बजट है तो हमें बेस्ट इसका अल्टरनेटिव फाइंड करना चाहिए। तो हमें फाइंड कर लिया है। सिंपल हम मैं क्या करूँगा, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस में बताऊँगा कि किस तरह से आप SmartCrawl का यूज़ करके आपका जो वेबसाइट है इसको पूरी तरह से SEO ऑप्टिमाइज़ कर सकते हो। तो इसके लिए सिंपल क्या करना है, आपको जाना पड़ेगा प्लगइन में, ऐड न्यू प्लगइन। और मैं आपको ये भी रिकमेंड करूँगा कि कभी भी आपको जो थर्ड पार्टी वेबसाइट से प्लगइन डाउनलोड करके आपकी साइट में आपकी साइट के अंदर ऐड नहीं करने चाहिए। आपको यहाँ से WordPress डॉट ऑर्ग की जो डायरेक्टरी है इसमें जो प्लगइन अवेलेबल है इसका यूज़ करना है, क्योंकि अगर जो बाहर से आप डाउनलोड करके ऐड करोगे तो इसके अंदर में भी वायरस आ सकता है। तो यहाँ पर आपको देखा देगा SmartCrawl, इसको हम सिंपल यहाँ पर इंस्टॉल नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे। ये प्लगइन अभी WordPress के अंदर बिल्कुल नया है। यहाँ पर आपको देखा देगा जो इसके इंस्टॉलेशन भी कुछ खास नहीं, लेकिन इसलिए इसके अंदर आपको काफ़ी सारे ऐसे एडवांस ऑप्शन मिलते हैं जो इसके कंपेयर में बिल्कुल फ्री प्लगइन है WordPress के अंदर वो आपको नहीं देते। तो हमारा तो क्या है, हमें जैसे जो कुछ फ्री में मिलता है तो इसका हमें यूज़ करना चाहिए। तो ये प्लगइन हमने इंस्टॉल कर दिया, अब यहाँ पर हम इसको एक्टिव कर देते हैं। तो यहाँ पर प्लगइन सक्सेसफुली एक्टिव हो चुका है। सबसे पहले आपको ये प्लगइन कहता है कि आपने रिसेंटली योस्ट SEO का यूज़ किया था, तो इसका जितना भी जो सेटिंग था वो क्या हम इसके अंदर आप इंपोर्ट करना चाहेंगे, तो हमें इंपोर्ट नहीं करना है क्योंकि कुछ खास सेटिंग नहीं था। इसके बाद देखिए प्लगइन एक्टिव होने के बाद आपको यहाँ पर देखा जाएगा मेनू के अंदर SmartCrawl का ऑप्शन। तो सिंपल सबसे पहले तो आपको क्या करना है, SmartCrawl के ऊपर क्लिक करके आपको जाना है सेटिंग में। आपका ये जो ब्लॉग है ये ब्लॉग आपको गूगल वेब मास्टर के साथ आपको कनेक्ट करना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है नीचे, यहाँ पर आपको लास्ट के अंदर दिखा देगा सर्च इंजन, इसमें से आपको गूगल वेरिफिकेशन का जो आपका मेटा कोड है वो यहाँ पर ऐड करना है। अब देखिए ये जो मेटा कोड है वो आपने आपके हेडर के अंदर ऐड किए, वहाँ पर आपको मिल जाएगा। अगर आपको वहाँ पर नहीं मिलते तो आप डायरेक्टली आपको क्या करना है, गूगल के अंदर आपको लिखना है कि verify site in Google search console. इसके बाद आपको गूगल की तरफ से एक लिंक मिलेगा सर्च कंसोल वाला, इसको आप ओपन कीजिए। यहाँ से आपको जो आपका मेटा था वो मिल जाएगा, यानी कि आपको सिंपल वेरिफिकेशन डिटेल के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको वेरिफिकेशन डिटेल, तो यहाँ पर आपको आपका मेटा मिल जाएगा। सिंपल आप इसे कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद यहाँ पर आपको पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद सिंपल इस सेटिंग को आप एक बार सेव कर दीजिए। तो ये आपका प्राइमरी स्टेप होगा, क्योंकि आपका ये ब्लॉग है वो आपको गूगल के साथ सबसे पहले तो कनेक्ट करना होगा। इसके बाद जाके जितने भी हम सेटिंग करेंगे इसका इफेक्ट पड़ेगा। इसके बाद हम इसका step by step setting start करते हैं। जो सिंपल सबसे पहले हम जाएंगे टाइटल मेटा। देखिए डैशबोर्ड और SEO चेकअप है वो हम बाद में चेक करेंगे, क्योंकि सबसे पहले जो आपका प्लगइन है वो कम्प्लीटली कॉन्फ़िगर होना चाहिए तो ही आप SEO चेकअप वगैरह कर सकते हो। सबसे पहले जो आपका स्टेप है वो है आपका होम पेज। अब देखिए मैंने आपको थोड़ी देर पहले जो मेरी मिस्टेक बताई थी, तो ये मेरी मिस्टेक नहीं लेकिन योस्ट SEO की मिस्टेक थी कि मेरे होम पेज के अंदर जो मेरा रिसेंट पोस्ट था इसमें से जो मेटा डिस्क्रिप्शन फेच कर रहा है, तो इस केस में आपके साथ ऐसा नहीं होगा। यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि आपको यहाँ पर होम पेज का सेटिंग करना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको दिखाई देगा साइट नेम, इसको अगर आप चेंज करना है तो आप यहाँ पर कर सकते हो। इसके बाद यहाँ जैसे कि यहाँ पर इसको हम चेंज करते हैं, यहाँ पर जो तो यहाँ पर हम राको साइन ऐड करेंगे, आपको पता है। और यहाँ पर इसके बाद हम टाइटल लिखेंगे Infinitygyan, और इसके बाद इसके बाद यहाँ पर हम लिखेंगे इंटरनेट की पूरी जानकारी हिंदी में, इस तरह से। ये हमारा एक हिंदी ब्लॉग है तो यहाँ पर हम इस प्रकार से लिखेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर आपका जो ब्लॉग के बारे में लिखना है कि आपके ब्लॉग के अंदर जो सभी को क्या क्या मिलेगा। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर लिखना है, तो इस तरह से यहाँ पर मैंने इसका डिस्क्रिप्शन लिख दिया। अब जब भी आपका वेबसाइट क्रॉल होगा तो ऑटोमेटिकली आपका टाइटल है और आपका जो डिस्क्रिप्शन है वो गूगल के अंदर इस प्रकार से शो होगा। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, इस प्रकार का अब शो नहीं होगा क्योंकि ये प्लगइन है, इसने ऑटोमेटिकली इसको अब चेंज कर दिया है। इसके बाद सिंपल इस सेटिंग को यहाँ पर हम सेव कर देंगे। तो ये सेटिंग सेव हो चुका है। इसके बाद जाएंगे पोस्ट टाइप के अंदर। यहाँ पर आपको देखा देगा कि ये जो आपका यहाँ पर लास्ट पोस्ट है इसके मुताबिक यहाँ पर आपको शो करता है कि आपका जो पोस्ट है वो किस तरह से शो होगा गूगल के अंदर। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, सेटिंग में जाना है और जो आपका आइकॉन है यानी कि आपकी जो पोस्ट और टाइटल के बीच में जो आइकॉन शो होता है इसको यहाँ पर आपको राको करना है। तो यहाँ पर देखिए राको का साइन कहीं पर नहीं है, तो सिंपल यहाँ पर आपको क्या करना है, तो यहाँ पर आपको लिखना है एम पर्सन राको। इसके बाद सिंपल इसको हम सेव करेंगे। तो अब यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि जो हमारे टाइटल के अंदर राको साइन आ चुका है, तो ये कस्टम साइन है। इसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा टाइटल। इसके बाद जो आपके पोस्ट के अंदर जो भी डिस्क्रिप्शन गूगल के अंदर आएगा वो आपको आपके पोस्ट के अंदर मैनुअल ऐड करना है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा।
ये इसका बेसिक सेटिंग है। इसके बाद का जो इम्पोर्टेंट सेटिंग है वो है आपका साइट मैप, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इसके लिए आपको जाना पड़ेगा साइट मैप में। तो ये जो प्लगइन है वो बिल्कुल फ्री में ऑटोमेटिकली आपकी कंप्लीट वेबसाइट की साइट मैप जनरेट करेगा, वो भी रेगुलरली, और इसके बाद ऑटोमेटिकली सर्च इंजन को वो सेंड करेगा। देखिए इसके कंपेयर में अगर दूसरे प्लगइन की बात करें तो इसमें एक पर्टिकुलर टाइम होता था कि दो दिन और इसके बाद तीन दिन के बाद वो ऑटोमेटिकली साइट मैप जनरेट करके आपके सर्च इंजन के अंदर सेंड करते थे। लेकिन ये प्लगइन के अंदर अभी ऐसा नहीं है। यहाँ पर साफ साफ लिखा है कि रेगुलर साइट मैप जनरेट होगा और सर्च कंसोल के अंदर सबमिट होगा। तो यहाँ पर आपको देखा देगा एक्टिवेट साइट मैप, सिंपल आपको इसको एक्टिवेट कर देना है। तो यहाँ पर आपका साइट मैप सक्सेसफुली एक्टिव हो चुका है। आपके साइट मैप के अंदर पोस्ट, इसके बाद पेजेस, कैटेगरी और टैग ऐड हो गया। अगर आपको इसको डिसेबल करना है तो इसके भी ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, मैन्युअली आप इसे डिसेबल कर सकते हैं। तो ये इसके अंदर इतना सेटिंग है, सिंपल आपको सेव सेटिंग के अंदर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर हम सिंपल सेटिंग के अंदर जाएंगे। सेटिंग के अंदर जाने के बाद आपको जाना है नीचे और यहाँ पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग दिखा देगा, ऑटो नोटिफाई सर्च इंजन। इसमें से आपको गूगल को एनेबल करना है। अगर आपने आपका ब्लॉग बिंग के साथ कनेक्ट करके रखा है तो आपको इसको भी एनेबल करना है। तो जो आपका साइट मैप है वो ऑटोमेटिकली बिंग सर्च इंजन के अंदर भी सबमिट होगा। तो हमारी ये वेबसाइट अभी बिंग के अंदर मैंने कनेक्ट करके नहीं रखा है, तो यहाँ पर auto notify search engine Google का ऑप्शन है, इसको हमें एनेबल कर देना है और इसके बाद इस सेटिंग को हमें सेव करना है। इसके बाद हम जाएंगे सिंपल एडवांस टूल में। एडवांस टूल में जाने के बाद आपको सिंपल लास्ट वाला ऑप्शन दिखाई देगा robots dot T X T editor, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और वहाँ जाके आपको सिंपल आपका जो robot dot T X T file है इसको एक्टिव करना है। इसको एक्टिव करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि ऑटोमेटिकली आपके रोबोट डॉट टी फाइल के अंदर आपका साइट मैप ऐड हो जाएगा, जो ये प्लगइन ऑटोमेटिकली जनरेट करके आपके सर्च इंजन के अंदर सबमिट करेगा। इसके बाद इसके अंदर आपको और एडवांस में सेटिंग करना है तो आप यहाँ पर कर सकते हो। जो यूज़र को अलाउ डिसअलाउ यानी कि पर्टिकुलर लिंक को है इसको आपको यहाँ पर डिसअलाउ करना है तो यहाँ से आप कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर आपको देखा जाएगा कि हमारा जो वेबसाइट है ब्लॉगिंग गाइड्स डॉट कॉम, इसके बाद यहाँ पर मैं इसका जो रोबोट फाइल है वो आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर जितने भी जो आपको यूआरएल दिखा देंगे ये वाले डिसअलाउ, इसको आपके साइट के अंदर आपको डिसअलाउ करके रखना है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, इसको यहाँ पर हम पेस्ट करेंगे। तो अब आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि ये जो इतने पेजेस है हमारे साइट के अंदर, इसको यहाँ पर गूगल के अंदर इंडेक्स नहीं करना चाहते। जैसे कि सी जी आई बिन, इसके बाद आपका कमेंट्स का जो फीड ट्रैक बैक इंडेक्स, और इसके अलावा भी जो कुछ पेजेस होते हैं, यानी कि अगर आप अफिलिएट मार्केटिंग करते हो तो इसके भी पेज होते हैं। यहाँ पर आपको दिखाई देगा रिफर ऑथर, ये जितने भी जो यूआरएल हैं इसको हम गूगल के अंदर इंडेक्स नहीं करना चाहते, तो सिंपल इसको आपको यहाँ पर डिसअलाउ कर देना है। तो यहाँ पर डिसअलाउ कर दिया हमने। इसके बाद सिंपल सेव सेटिंग के ऊपर हम क्लिक करेंगे।
इसके बाद आपको एक बार लाइव चेक कर लेना है कि आपका जो robot dot T X T file है वो कंप्लीट हुआ या नहीं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे रोबोट्स, इसके बाद डॉट टी एक्स टी और एंटर। तो अब आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि कंप्लीट हमारा जो robot dot T X T file है वो रेडी हो चुका है। अगर इस यूआरएल को आप यहाँ से कॉपी करके ओपन करोगे तो आपका जो वेबसाइट का प्रॉपर साइट मैप आपको यहाँ पर दिखाई देगा। हम एंटर प्रेस करेंगे तो आपके साइट के अंदर जितने भी जो आपके पोस्ट, आर्टिकल, पेजेस सब कुछ होगा वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ जाएगा और वो वो भी स्टेप बाय स्टेप में। तो यहाँ पर आपको सब कुछ दिखाई देगा। तो ये हो गया। इसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, सिंपल अब आपको जो आपका एक साइट मैप है एक बार आपके सर्च कंसोल के अंदर आपको सबमिट करना है ताकि आगे ऑटोमेटिकली ये प्लगइन आपके सर्च इंजन के अंदर सबमिट करता रहे। तो हम जाएंगे सर्च कंसोल के अंदर, इसके बाद यहाँ पर साइट मैप के अंदर और यहाँ पर आपको लिखना है साइट मैप और एक्सएमएल। इसके बाद हम सबमिट कर देंगे। तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि जो लास्ट साइट में सबमिट हुआ है वो है थर्टी टू, इसके अंदर पेजेस यानी कि इंडेक्स है। अब देखिए एक बार हमें क्यों करना होता है, क्योंकि अब जब ये प्लगइन है वो ऑटोमेटिकली दूसरी बार जनरेट करेगा आपका साइट मैप। अब डेली चेक करेगा, डेली जनरेट होगा तो तभी आपका जो अगर आपने किसी भी प्रकार का पोस्ट पब्लिश किया होगा या तो आपके साइट के अंदर आपने कोई चेंजेस किए होंगे तो इसका साइट मैप सबमिट हो जाएगा आपके सर्च कंसोल के अंदर। इसके बाद के स्टेप के अंदर बात करें तो यहाँ पर आपको सोशल के ऊपर जाना है। आपके जितने भी सोशल मीडिया अकाउंट हैं वो यहाँ पर आप लिंक कर सकते हो। यहाँ पर आपको दिखाई देगा ट्विटर, फेसबुक, ये सभी प्रकार के सोशल मीडिया है वो यहाँ पर आप लिंक कर सकते हो। अभी हमारे सोशल मीडिया अकाउंट नहीं है तो हम यहाँ पर लिंक नहीं करेंगे, लेकिन आपके सोशल मीडिया अकाउंट है ट्विटर, फेसबुक, तो यहाँ पर आप इसे कनेक्ट कर दीजिए, आपको ये बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। तो ये जो हमारा बेसिक नॉर्मल सेटिंग था वो हमने कर दिया है। आप अपने मुताबिक एक एक ऑप्शन को आप चेक कर लेना ताकि इसके अंदर किसी भी प्रकार की मिस्टेक ना रह जाए। अब यहाँ पर हम जाते हैं सिंपल डैशबोर्ड के ऊपर। तो देखिए यहाँ पर डैशबोर्ड ओपन हो चुका है। डैशबोर्ड के अंदर जितने भी जो ऑप्शन है वो सभी ऑप्शन का शॉर्टकट है, जैसे कि आपको योस्ट के अंदर मिलता था। लेकिन इसके बाद यहाँ पर आपको देखा जाएगा कंटेंट एनालिसिस, ये इसके अंदर नया ऑप्शन है। इसकी मदद से क्या होगा कि ये जो प्लगइन है वो आपको रिकमेंड करेगा कि आपके जितनी भी जो आपने पोस्ट लिखी है इसके अंदर किसी भी प्रकार का अगर सजेशन होगा ऑप्टिमाइज करने के लिए, तो सिंपल आपको क्या करना है, ये जितने भी जो ऑप्शन है इसको यहाँ पर आप एक्टिव कर दीजिए। तो जब भी आपके साइट के अंदर किसी भी प्रकार का कुछ इश्यू आएगा पोस्ट के अंदर तो ये प्लगइन आपको रिकमेंड करेगा। इसके बाद आप क्या करेंगे, फाइनली हम इसका एक बार SEO चेकअप करेंगे और हम टेस्ट करेंगे कि जितनी भी जो हमारे साइट के अंदर पोस्ट है इसके अंदर किसी भी प्रकार का इश्यू तो नहीं है। तो सिंपल आपको क्या करना है, रन चेकअप के ऊपर क्लिक करना है।
तो अब यहाँ पर आपका जो कंप्लीट वेबसाइट है वो जो स्कैन होगा, इसके अंदर जितनी भी जो पोस्ट है वो स्कैन होगी और यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो देखिए यहाँ पर हमारा SEO स्कोर आ चुका है, 80 SEO स्कोर है। वैसे तो ठीक है, लेकिन अभी भी आपको ये प्लगइन है वो 4 रिकमेंड करता है कि आपको आपके साइट के अंदर इतनी इशू है। यहाँ पर हम नीचे जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि वो क्या क्या इशू है। यहाँ पर पेज हेडिंग मिसिंग है, यानी कि अगर हम वेबसाइट ओपन करते हैं तो यहाँ पर मैंने बाय डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट यूज़ किया है, तो ये पेज के अंदर कहीं पर एच वन टैग नहीं है, ऐसा ये प्लगइन का कहना है। इसके बाद आपको यहाँ पर ओपन ग्राफ और लिंक टैग्स, यानी कि आपके जितने भी जो यहाँ पर ये अपने H R F tag add करके रखे हैं, इसके अंदर कहीं पर एल टी टैग नहीं है, तो इसको आपको मैन्युअली आपके थीम एडिटर में जाके इसको फिक्स करना होगा। तो ये तो बहुत ही सिंपल है, आप अपनी तरफ से फिक्स कर लेना। अगर आपको ये जो सबसे पहला फिक्स करना है तो इसके लिए आपको सेपरेटली आपके साइट के अंदर एक होम पेज ऐड करना होगा, इसके अंदर आपको एच वन का यूज़ करना होगा, तब जाके ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा। वैसे ये कोई बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर जो आपका SEO स्कोर है वो अभी के लिए ठीक ही है, 80 आपके साइट के लिए SEO स्कोर है। इसके बाद यहाँ पर आगे की सेटिंग की बात करें तो देखिए अगर आप U S T S E O plugin use करते हो तो आप अपनी पोस्ट जब लिखते हो तो वहाँ पर आप प्रॉपर SEO कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर हम जाएंगे ऑल पोस्ट के अंदर, तो यहाँ पर क्या करेंगे, सिंपल किसी एक पोस्ट को यहाँ पर हम एडिट मोड में ओपन करेंगे। तो यहाँ पर आपको देखा देगा कि ये जो पोस्ट आपके सामने एडिट मोड में ओपन हुआ है। इसके बाद हम जाएंगे नीचे, तो जो SmartCrawl प्लगइन है वो भी आपको यहाँ पर SEO करने का जो ऑप्शन देता है। सबसे पहला है आपका SEO। अब देखिए हिंदी पोस्ट है तो इसलिए यहाँ पर आपको जो इसकी रिलेबिलिटी है वो कुछ नहीं दिखाई देगा, लेकिन यहाँ से डायरेक्टली आप इसे एडिट कर सकते हो। यानी कि अगर आपको जो इसका मेटा अलग रखना है तो यहाँ पर आपको एडिट मेटा के ऊपर क्लिक करके आप अपना मेटा यहाँ पर ऐड कर सकते हो। देखिए बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ से यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि ये पोस्ट में से फेच होकर आता है, इसका जो सबसे पहला पैराग्राफ है वो यहाँ पर आता है। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आपको यहाँ पर जो कुछ इंग्लिश के अंदर अगर आपका पोस्ट हिंदी में है तो आपको इंग्लिश के अंदर यहाँ पर कुछ लिख देना है, और आपका पोस्ट इंग्लिश में है तो आपको यहाँ पर इंग्लिश के अंदर लिख देना है, ताकि जब भी कोई यूज़र सर्च करेगा तो डायरेक्टली आपका जो पोस्ट है वो फेच होकर आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने सिंपल मेटा ऐड कर दिया। अब देखिए इसके अंदर क्या होगा कि कोई भी विजिटर अगर गूगल के अंदर सर्च करेगा कि how to add WhatsApp chat to word WhatsApp chat to WordPress website वगैरह, तो इसमें व्हाट्सएप चैट WordPress ये जितने भी जो कीवर्ड हैं वो इसके अंदर इंक्लूड हो जाएंगे। तो आपका जो वेबसाइट है वो सर्च के अंदर आने की पॉसिबिलिटी बहुत ही ज़्यादा हो जाएगी। तो यहाँ पर ये इसका टाइटल टाइटल अब बाय डिफ़ॉल्ट रहने दीजिए, अपडेट पोस्ट के ऊपर क्लिक कीजिए। तो इस तरह से आप अपने पोस्ट को एक बार SEO ऑप्टिमाइज़ कर लीजिए।
वैसे ये प्लगइन है वो काफ़ी जो अच्छा है, इसके अंदर आपको काफ़ी सारे एडवांस ऑप्शन मिल जाते हैं। इसकी मदद से आसानी से आप अपना वेबसाइट है इसको फुल्ली SEO ऑप्टिमाइज़ कर सकते हो। तो बस दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। आई होप कि आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, साथों साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे हेल्पफुल वीडियो मिलते रहे। Thank you for watching this video.